नमस्कार आप देख रहे हैं सिम्सेट न्यूज इंडिया और मैं हूँ आपके साथ निधीज हाजिरूं टॉप टन खबरों के साथ नज़र डालते हैं देश विदेश की मुखसर क्यों पर पंचाप के सारे पोलिंग बुथों पर लाइव वेब कास्टिंग होगी मुख्य निर्वाचट अधिकारी बोले अब तक 113 करोड का समान के अजब्त CAA पर जबाब के लिए केंद्र को तीन हफते मिले 9 अपरेल को सुनवाई याचका करता सुप्रीम कोट से बोले इस दोरान नागरिकता ना दी जाए फेमन सुरेन की भाबी सीता बीजेपी में शामिल का जारकन को जुकाना नहीं बचाना है सभी 14 सीटों में कमल खिलेगा मोदी बोले इंडिया वाले हिंदु धर्म का अपमान करते हैं तमिलाडू में कहा जिस शक्ती में हमारी आस्ता है कॉंग्रेस डियम के उसे खत्म कर रही है कॉंग्रेस वरकिंग कमेटी के मीटिंग मैनिफेस्टों पर चर्चा पांच नियाए 25 गैरंटी शामिल होंगे खड़के बोले इन मुद्दों को देश के हर गाउ घर तक ले जाएं ग्रैमंत रहमेज शाह से मिले राज ठागरे एंडिया में शामिल हो सकती है मुंबई दक्षिन लोकसबा सीट मिलने की संभावना अमेरिकी सांसत बोले सीए को रमजान में लागू किया का इससे मामला बिगडेगा हमें भारतिये मुस्लीमों पर इसके असर की चिंता दिल्ली दुनिया की सबसे प्रदूशित हवावाली राजधानी खराब हवा के मामले में भारत तीसरे पाकिस्तान दूसरे नमबर पर बांगलादेश की हवा सबसे ज्याब खराब इमाद वसीम ने ड्रेसिंग रूम में की स्मोकिंग पाकिस्तानी आल राउंडर के स्मोकिंग का वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल इमाद को ट्रूल कर रहे यूजर्स एक आईपियल मैच की कमाई पूरी पाकिस्तानी लीग के बराबर दस क्रुकेट लीग मिलकर भी इससे चौर गुना पीछे ये थी अब तक की दस बड़ी खबरे मुझे दीजी इसाज़त फिर हाजिर होईंगे नई और ताजाख खबरों के साथ देखते रहे एसमजन डियूस अंडिया